Hi everyone, this is Vipin here, welcome back to my channel. और आज हम बात करने वाले हैं लेक्चर टू में viscosity के बारे में। तो आप लोगों ने viscosity वर्ड कई बार सुना होगा कि ये लिक्विड इतना ज़्यादा विस्कस है, इसमें लिक्विड की viscosity ज़्यादा है, कम है, पानी की viscosity बहुत कम होती है, मोबिल ऑयल की viscosity ज़्यादा होती है, शहद को देखोगे तो उसकी viscosity, viscosity और भी ज़्यादा होती है। तो इस तरह से आपने देखा होगा। तो लेकिन ये viscosity ज़्यादा या कम है इसका पता कैसे चलता है? तो इसका पता हम दो तरीके से लगा सकते हैं। सपोज एक कंटेनर में पानी रखा हुआ है, एक कंटेनर में शहद रखा हुआ है, तो सीधे-सीधे आप उसमें उंगली डाल के पता कर सकते हो। अगर इसमें आप उंगली डालते हो तो पानी जो है वो आपकी उंगली पे उतने अच्छे से नहीं चिपकेगा और वो आराम से, अ, वापस कंटेनर में गिर जाएगा, थोड़ा बहुत चिपक के। बट आप शहद की बात करोगे तो वो आपकी उंगली में चिपक के आ जाएगा। तो, अ, एक तो ये हो गया। अगर आप अपने उंगली, अ, या सह, अ, हाथ को पानी में घुमाते हो तो आसानी से वो घूम जाता है, शहद में घुमाओगे तो आपको थोड़ा सा जोर लगाना पड़ेगा। ओके, दूसरा तरीका ये है कि पानी को आप किसी सॉलिड सरफेस पे डाल दो और शहद को भी किसी सॉलिड सरफेस पे डाल दो, तो आप देखोगे कि पानी जो, अ, सरफेस है, कोई फर्श है, उससे पानी जो है वो आसानी से फैल रहा है क्योंकि वो आसानी से फ्लो कर पा रहा है। बट अगर हम शहद की बात करें तो वो फैल सकता है, लेकिन उसको फैलने में कितना टाइम लगेगा वो हम नहीं कह सकते, क्योंकि वो बहुत ही धीरे-धीरे वहाँ पे फैलेगा और हो सकता है कि वो थोड़ी देर बाद रुक ही जाए। तो बेसिकली जब viscosity की बेसिक डेफिनेशन की हम बात करते हैं तो इसको हम कंपेयर कर सकते हैं जो फ्रिक्शन फोर्स होता है सॉलिड्स में। सॉलिड में अगर दो सरफेस हैं आपस में कनेक्टेड हैं तो उन दोनों के बीच फ्रिक्शन फोर्स होगा। ओके, उस फ्रिक्शन फोर्स की वजह से वो मोशन करने में उनको डिफिकल्टी होती है, और उस फ्रिक्शन को कम करने के लिए हम क्या करते हैं, वहाँ पे लुब्रिकेशन यूज करते हैं ताकि वो आसानी से मूव कर सके। वैसा ही कुछ होता है viscosity के केस में। अब यहाँ पे तो ये सॉलिड सरफेस हो गए, लेकिन viscosity में भी वैसे ही टाइप की अगर हम फ्लूइड लेयर्स कंसीडर कर लें तो सपोज ये दो लेयर हैं, फ्लूइड की लेयर्स हैं, तो ये आपस में क्या करती हैं, जब ये सपोज इस डायरेक्शन में फ्लूइड मूव कर रहा है, इस डायरेक्शन में फ्लूइड मूव कर रहा है, तो ये एक दूसरे को, आ, अपनी वेलोसिटी, जैसे सपोज ये किसी वेलोसिटी v पे चल रही है और ये v plus v plus d v थोड़ी सी ज़्यादा वेलोसिटी पे मूव कर रही है, तो viscosity के कारण ये वाली लेयर जो है इसको रोकने की कोशिश करेगी, और इसकी वेलोसिटी हो सकता है और भी कम हो, तो ये इसको ऊपर वाली जो लेयर है इसको अपनी वेलोसिटी के साथ मूव करने की कोशिश करेगी, मतलब इसको पीछे की तरफ खींचेगी। तो इस वजह से एक ड्रैग फोर्स जो यहाँ पे जनरेट होगा। तो viscosity बेसिकली है क्या, it is a fluid property and because of this, uh, fluid property there is a resistance to the motion. So resistance to the Fluid motion, okay, between two adjacent fluid layers, okay, fluid layers. मतलब इस एक्सप्लेनेशन के बेसिस पे हम कह सकते हैं कि अगर दो लेयर हैं फ्लूइड की, एक ये है और एक इसके ऊपर वाली है, तो ये दोनों एक दूसरे के कांटेक्ट में हैं और viscosity की वजह से ये दोनों एक दूसरे को पीछे खींचने का काम करेंगी और उस resistance को हम बोलते हैं viscosity. ओके, अब viscosity बेसिकली किस वजह से हो सकती है, उसके दो रीजन हो सकते हैं। जब हम viscosity की बात करते हैं तो दो रीजन हो सकते हैं। एक होता है cohesive forces, cohesive forces, okay, तो स्ट्रॉन्ग कोहेसिव फोर्सेस एक is one reason, और सेकंड जो रीजन है वो हम कह सकते हैं कि molecular momentum exchange, molecular momentum exchange. अब इसको समझने की कोशिश करते हैं, कोहेसिव फोर्स क्या होता है, जो एक ही तरह के फ्लूइड पार्टिकल्स होते हैं वो एक दूसरे को अपनी तरफ खींचने की कोशिश करते हैं और उस वजह से अगर motion suppose exam for example इस डायरेक्शन में हो रही है और फ्लूइड पार्टिकल्स जो हैं वो एक दूसरे को अपनी तरफ खींचने की कोशिश करेंगे तो उस वजह से जो है मोशन में रुकावट आ सकती है, मोशन में फ्रिक्शन आ सकता है, जो कि कोहेसिव फोर्सेस की वजह से होता है। दूसरा रीजन क्या है, मॉलिक्यूलर मोमेंटम एक्सचेंज। सपोज कोई फ्लूइड है जो सॉलिड सरफेस के ऊपर बिखरा हुआ है और वो वहां पे फ्लो कर रहा है, तो हमें पता है कि सॉलिड सरफेस के कांटेक्ट में आने के कारण उनकी जो फ्लूइड पार्टिकल्स की जो वेलोसिटी है, जो फ्लूइड पार्टिकल्स सॉलिड सरफेस के बिल्कुल पास होंगे उनकी फ्लूइड वेलोसिटी जो है वो जीरो होगी। तो यहाँ पे जो मोमेंटम है उनका जीरो होगा। लेकिन जैसे जैसे इस डायरेक्शन में अगर हम बढ़ेंगे फ्लूइड पार्टिकल्स, इसको अगर हम लेयर मान लेते हैं, फ्लूइड्स की जो लेयर्स हैं इनकी जो वेलोसिटी है वो धीरे धीरे बढ़ेगी। वो धीरे धीरे क्यों बढ़ेगी? क्योंकि जो मोमेंटम है इनका कुछ मोमेंटम होगा, बट जो सबसे पहली लेयर है उसके तुरंत दूसरी बाद वाली लेयर की वेलोसिटी थोड़ी सी ही ज़्यादा होगी, क्योंकि यहाँ से जीरो मोमेंटम जो है इनकी तरफ ट्रांसफर हो रहा है, तो इनका जो एक्चुअल मोमेंटम है उसमें ये ऐड कर रहा है और उसको रोकने की कोशिश कर रहा है। तो वैसे ही जब इसकी कुछ वेलोसिटी होगी मोमेंटम की, मोमेंटम की वजह से, तो वो वेलोसिटी जो है इसमें ट्रांसफर होगी और धीरे धीरे क्या होगा, जब हम इस डायरेक्शन में बढ़ते हैं तो फ्लूइड पार्टिकल जो है सॉलिड सरफेस से जितना ज़्यादा दूर होंगे उतनी उनकी वेलोसिटी ज़्यादा होगी, क्योंकि जो मॉलिक्यूलर मोमेंटम चेंज है वो इस डायरेक्शन में बढ़ता जा रहा है। ओके, तो ये दो रीजन हैं और पहले रीजन की वजह से हम कह सकते हैं कि resistance होता है, दूसरे रीजन की वजह से हम कह सकते हैं कि जो वेलोसिटी में चेंज हो रहा है, वेलोसिटी में चेंज वो ऐसे होगा कि ये एक लेयर होगी सॉलिड सरफेस के बाद, इसकी वेलोसिटी जीरो होगी, दूसरी जो लेयर है उसकी वेलोसिटी सपोज ये हो गई। तीसरी लेयर की जो वेलोसिटी है उसकी ये हो गई, चौथी जो है उसकी ये हो गई। मतलब वेलोसिटी जो है वो ऐसे चेंज हो रही है। अगर हम इस डायरेक्शन में लेके चलें वाई डिस्टेंस को, तो ये है u की वैल्यू, u की वैल्यू ऐसे चेंज हो रही है, ये हो गई आपकी u, ये हो गई y। तो change in with respect to y direction, okay, मतलब ये अगर u है, ये u plus d u है, इन दोनों की डिस्टेंस है dy, तो ये हो जाएगा u plus d u minus u upon d y, मतलब d u upon d y, okay. तो ये जो कॉन्सेप्ट था ये सबसे पहले किसने प्रपोज किया था? ये किया था न्यूटन्स ने। ओके, सो न्यूटन्स ने ये कंसीडर किया था सबसे पहले, इस पे रिसर्च की थी कि शियर स्ट्रेस, अब जो जब एक दूसरे के ऊपर फ्लूइड लेयर मूव करती है तो उन दोनों के बीच में शियर फोर्स लगता है और उसकी वजह से शियर स्ट्रेस जनरेट होती है। अगर सपोज यहाँ पे शियर स्ट्रेस इस डायरेक्शन में है तो ऊपर वाली लेयर पे वो अपोजिट डायरेक्शन में होगी। ओके, तो ये जो शियर स्ट्रेस थी, इन्होंने ये रिलेशन दिया कि जो शियर स्ट्रेस है फ्लूइड लेयर्स के बीच वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है इस चेंज के, ओके, जो कि चेंज हो रहा है वेलोसिटी में वाई डायरेक्शन में। ओके, तो ये रिलेशन दिया था न्यूटन्स ने और उस रिलेशन को बोलते हैं Newton's law of viscosity. Okay, अगर हम बात करें, इसको रिलेट करें कि ये जो इसको हम वेलोसिटी प्रोफाइल बोलते हैं, वेलोसिटी वेलोसिटी प्रोफाइल और वेलोसिटी ग्रेडियंट, ओके, या तो वेलोसिटी प्रोफाइल या वेलोसिटी ग्रेडियंट। सो इस वेलोसिटी प्रोफाइल और वेलोसिटी ग्रेडियंट को हम डायरेक्टली रिलेट कर सकते हैं रेट ऑफ शियर स्ट्रेन से भी। कैसे? सपोज ये एक फ्लूइड एलिमेंट है, इस पे शियर स्ट्रेस लग रही है, तो इसका जो एंगुलर deformation होगा वो से फिक्स नहीं होगा, वो टाइम के साथ साथ बढ़ता जाएगा, मतलब थीटा की वैल्यू यहाँ पे बढ़ती जाएगी विद रिस्पेक्ट टू टाइम। यहाँ पे थीटा कुछ था, यहाँ पे थीटा कुछ और होगा, suppose theta one, theta two, theta three जो वो और ज़्यादा बड़ा होगा। इस वजह से हम कह सकते हैं कि d theta upon d t which is called rate of rate of shear strain, वो यहाँ पे हमेशा रहेगा अगर शियर स्ट्रेस है। तो this is also directly proportional to d theta upon d t. और इसी वजह से आप लोग देखोगे कि वेलोसिटी ग्रेडियंट को कई बार आप रेट ऑफ शियर स्ट्रेन भी बोल सकते हो। इसे this is called rate of shear strain. Okay, तो ये हो गई रीजन की बात। और ये ये जो इक्वेशन आप बॉक्स में देख रहे हो, this is called Newton's law of viscosity. Okay, तो इस लॉ पे जो भी फ्लूइड काम करता है, मतलब अगर शियर स्ट्रेस लगा रहे हैं और उसमें वहाँ रेट ऑफ शियर स्ट्रेन अगर हो रहा है प्रोपोर्शनल वैल्यू में, तो उसको हम बोलेंगे न्यूटोनियन फ्लूइड। अदरवाइज बाकी जो फ्लूइड है उसको नॉन न्यूटोनियन फ्लूइड बोलते हैं। ओके, तो ये हो गया इसके बारे में। अब बात करते हैं आ, इसकी यूनिट्स के बारे में। ओके, तो viscosity की डेफिनेशन हो गई, रीजन हो गई, cohesive forces and molecular momentum change. अब यूनिट के बारे में बात करते हैं। तो यूनिट की जब हम बात करते हैं तो सबसे जो इम्पोर्टेंट यूनिट है वो होती हैं SI units. Okay, so standard international standard of international units, standard of international system. So SI units, तो इस इक्वेशन को हम लिख सकते हैं tau is directly proportional to d U upon d y. तो ये जो प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट है उसको हम डिनोट करते हैं म्यू से, जिसे हम बोलते हैं viscosity और coefficient of viscosity. Generally coefficient of viscosity होता है, लेकिन उसको सिंपल कॉमन लैंग्वेज में viscosity ही बोलते हैं, जिसे हम Dynamic viscosity भी बोलते हैं। ओके, तो mu into d U upon d y. तो ये जो म्यू होता है इसको हम Dynamic viscosity बोलते हैं और सिंपली viscosity बोलते हैं। तो यहाँ से ये हो जाता है tau upon d U upon d y. अब हम इसकी यूनिट निकालने की कोशिश कोशिश करें तो शियर स्ट्रेस क्या है, शियर फोर्स अपॉन एरिया। तो शियर फोर्स का यूनिट क्या होती है, न्यूटन, और एरिया की यूनिट होती है मीटर स्क्वायर, और चेंज इन वेलोसिटी, तो फिर वेलोसिटी की यूनिट तो हो गई मीटर पर सेकंड, एंड इसमें डिवाइडेड बाई डी वाई थे, डी वाई की डायमेंशन क्या हुई, लेंथ, तो वन अपॉन मीटर। ओके, तो मीटर से मीटर कैंसिल, तो इसकी जो यूनिट होगी वो होगी, इसकी यूनिट हो जाएगी न्यूटन सेकंड, ये सेकंड जो ये ऊपर चला जाएगा तो न्यूटन सेकंड पर मीटर स्क्वायर। तो ये इसकी एसआई यूनिट हो गई न्यूटन सेकंड पर मीटर स्क्वायर। और इसका जो डायमेंशनल फॉर्मूला है, डायमेंशनल फॉर्मूला भी यहाँ से हम आराम से निकाल सकते हैं। तो इसका डायमेंशनल फॉर्मूला क्या हो जाएगा, आ, हमें पता है कि फोर्स जो है, आ, फोर्स का जो यूनिट होती है तो वो होती है mass into acceleration. Mass is m, acceleration is L T power minus two, okay, divided by metre square, मतलब डिवाइडेड बाई एल स्क्वायर, ठीक है। And metre per second, metre is length, second is time, multiplied with one upon length. So length to length get cancelled here and this length to this square gets cancelled, और जो हमारे पास बचता है वो बचता है, और ये जो t है ये ऊपर जाके मल्टीप्लाई हो जाएगा प्लस में, तो t power minus two plus one, तो दैट इज माइनस वन। तो M L, M L power minus one T minus one, तो ये हो गई इसकी डायमेंशनल फॉर्मूला, जो viscosity का है डायमेंशनल फॉर्मूला वो है ये। ओके, एसआई यूनिट्स में इसकी यूनिट ये हो गई। अब रीजंस ऑफ viscosity और कॉजेज ऑफ viscosity, इसको हम कॉज भी बोल सकते हैं, कॉजेज ऑफ viscosity. तो कॉजेज ऑफ viscosity हमने डिस्कस कर लिया कि, अ, कोहेसिव फोर्सेज जो हैं, due to strong cohesive forces between, uh, the molecules and any layer in a moving fluid tries to drag the adjacent layer to move with an equal speed and thus produces the effect of viscosity, जो कि हमने अभी डिस्कस किया है। ओके, दूसरा हो गया इसका intramolecular forces. Okay, so okay, तो ये होगी इसकी यूनिट्स। तो यूनिट्स जो एसआई यूनिट्स हैं वो ये होती हैं। बाकी अगर इसकी बाकी यूनिट्स की बात करें तो बाकी यूनिट्स भी होती हैं इसकी, जैसे कि एम के एस सिस्टम में या सी जी एस सिस्टम में। ओके, तो एक यूनिट होती है इसकी पॉइज, लेकिन वो पॉइज होता क्या है, one poise, one poise is equal to one by ten of newton second per metre square. तो ये रिलेशन आपको याद रखना है क्योंकि ज़्यादातर न्यूमेरिकल्स में वैल्यू जो आपको पॉइज में दी जाएगी। ओके, सो पॉइज में दी जाएगी तो ये इसके इक्वल हो जाएगा। ओके, सो ये हो गया। इसके अलावा इसकी एक और यूनिट होती है dyne centimetre per second, centimetre, dyne second, dyne second per centimetre square. तो ये होती है इसकी सीजीएस यूनिट, सीजीएस यूनिट, क्योंकि सीजीएस यूनिट में सेंटीमीटर, ग्राम एंड सेकंड जो सिस्टम होता है उसमें डाइन जो होता है वो फोर्स होता है। ओके, तो यहाँ पे न्यूटन फोर्स था, यहाँ पे डाइन फोर्स है, तो इसको हम ऐसे लिखते हैं। तो dyne centimetre second per centimetre square इसकी यूनिट हो गई डायनेमिक viscosity की यहाँ पे। अब बात करते ओके, अब डायनेमिक viscosity के बाद आता है काइनेमेटिक viscosity. तो काइनेमेटिक viscosity, तो काइनेमेटिक viscosity कोई ऐसी फिजिकल प्रॉपर्टी नहीं है, बट ये बेसिकली जो है डायनेमिक viscosity से ही रिलेटेड है। इसको न्यू से डिनोट करते हैं और न्यू जो है वो होता है म्यू अपॉन डेंसिटी, मतलब पर यूनिट डेंसिटी में डायनेमिक viscosity कितनी है उसको हम बोलते हैं काइनेमेटिक viscosity. अगर हमें फ्लूइड की डेंसिटी पता है और डायनेमिक viscosity पता है तो काइनेमेटिक viscosity हम निकाल सकते हैं। अब इसकी यूनिट्स पे बता, बात करते हैं। तो एसआई यूनिट्स अगर हम बात करें तो हमें पता है एसआई यूनिट viscosity की, इसकी डायनेमिक viscosity की newton second per metre square है, जो कि यहाँ पे आप देख सकते हो। तो इसको हम एज it is लिख लेंगे newton second per metre square multiplied with one upon rho. तो वन अपॉन रो, रो की यूनिट्स क्या होती है डेंसिटी की? Kilogram per metre cube, kilogram per metre cube. तो इस मीटर क्यूब को अगर मैं यहाँ से हटा के यहाँ पे लिख दूँ तो कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए, ठीक है। अब इसको एक्सपेंड करते हैं। अब ये किलोग्राम है, ये न्यूटन है, तो पहले न्यूटन को ही किलोग्राम में कन्वर्ट कर लेते हैं। तो न्यूटन क्या होता है? Kilogram into metre per second square. तो यहाँ से न्यूटन की वैल्यू अगर मैं यहाँ पे रख दूँ तो क्या होगा, पहले लिख लेते हैं बाकी क्वांटिटीज। तो second upon metre square into metre cube upon kilogram, और यहाँ पे ऐड कर देते हैं ये, इसको KG metre per second square. Okay, तो KG metre per second square. तो आप यहाँ पे देखोगे कि ये जो है इससे कट जाएगा और ये जो है इससे कट जाएगा, किलोग्राम जो है इससे कट जाएगा। हमारे पास बता ये और ये, तो मीटर स्क्वायर पर सेकेंड, तो metre square per second is the unit of SI unit of mu. Okay, तो SI unit of mu is metre square per second. Okay, तो इसकी एसआई यूनिट ये हो गई, और इसके अलावा जो इसकी पॉपुलर यूनिट्स होती है वो होती है स्टोक। स्टोक, तो वन स्टोक जो है इसको बोलते हैं स्टोक। और जैसे कि यहाँ पे ये था पॉइज, तो पॉइज का हमने बताया था one poise equal to one by ten of newton second per metre square. वैसे ही अगर एक स्टोक की बात करें तो एक स्टोक की यूनिट जो होती है वो होती है centimetre square per second. Okay, अगर हम इससे रिलेट करें इसको सेंटीमीटर स्क्वायर पर सेकेंड को, तो ये कितना हो जाएगा, ten raise to power minus four metre square per second. Okay, और ten raise to power four metre square per second is one stoke. So one stoke, one stoke is ten raise to power minus four metre square per second. Okay, और सेंटी स्टोक, एक यूनिट होती है इसकी सेंटी स्टोक। तो सेंटी स्टोक मतलब इसको अगर हम स्टोक को हंड्रेड से डिवाइड कर दें तो वन बाई हंड्रेड स्टोक और simply ten power minus four divided by hundred metre square per second. Okay, so ten power four ये कितने होंगे, टेन पावर टू, तो ये टेन पावर टू ऊपर जाके क्या हो जाएगा, टेन पावर माइनस सिक्स। तो आप समझ सकते हैं कि स्टोक का रिलेशन ये है और सेंटी स्टोक उससे भी छोटी यूनिट्स होती है। तो I hope.
इस वीडियो में हमने कवर किया है viscosity क्या होती है, उसमें डायनेमिक viscosity और उसकी यूनिट्स के बारे में डिस्कस किया है, न्यूटन्स लॉ ऑफ viscosity के बारे में डिस्कस किया है और काइनेमेटिक viscosity के बारे में क्या डिस्कस किया। तो आगे की लेक्चर में हम इसमें डिस्कस करेंगे न्यूमेरिकल। ओके, सो viscosity का न्यूमेरिकल हम एक लेंगे और एक लेंगे न्यूमेरिकल फ्लूइड प्रॉपर्टीज़ में। सो, जो नेक्स्ट लेक्चर होगा उसमें हम न्यूमेरिकल प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे viscosity की और फ्लूइड प्रॉपर्टीज़ की, और देखेंगे कि उनको कैसे सॉल्व करते हैं, क्या-क्या डिफिकल्टीज आ सकती हैं, यूनिट्स कितने इंपॉर्टेंट है, ये सब चीज़ें हम उस नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे। सो I hope इसके साथ मैं इसको एंड करूंगा। आपको वीडियो पसंद आई होगी, अगर हाँ तो आप इसको शेयर कर सकते हैं अपने बाकी दोस्तों के साथ और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। Thank you very much, take care.